Dear student of class 7, good evening to you all. I am Sudhanshu Shekhar talking to you and your science teacher. आज हमारा दूसरा क्लास है chapter 1 nutrition in plants का। आज हमें पढ़नी है modes of nutrition. There is two kinds, autotrophic and heterotrophic. So let's get start your class. Modes of nutrition, पोषण के साधन। Living organism show two modes of nutrition. जीवित जीव के पोषण दो तरीके के होते हैं। तो वे दो तरीके क्या हैं? पहला, they prepare their own food, वे अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं। And second, they take in readymade food either from plants, fruit and vegetables और from animals, milk, meat and eggs. वे रेडीमेड भोजन या तो पौधे से या जानवरों से लेते हैं। तो कह रहा है कि ये रेडीमेड भोजन, तो रेडीमेड भोजन क्या होता है? रेडीमेड भोजन में दो कैटेगरी होते हैं। पहला है पौधे, तो पौधे से क्या प्राप्त होता है? फल और सब्जियां। और दूसरा है जानवर, तो जानवर से हम कैसे प्राप्त करते हैं? क्या सब? दूध, मांस और अंडा। ये दूसरा हो गया पोषण का साधन। और पहला था जो स्वयं तैयार करता है। अब ये तो हो गया पोषण के साधन के दो तरीके। अब है नेक्स्ट कि इसका मतलब क्या है। The nutrition of the first type is called autotrophic. कह रहा है न्यूट्रिशन का जो है पहला प्रकार उसे ऑटोट्रॉपिक कहते हैं। Auto self and troph nourishment. Auto का मतलब होता है सेल्फ, जिसे स्वयं कहते हैं, और ट्रॉप का मतलब होता है नरिशमेंट, जिसे पोषण कहते हैं, मतलब स्वयं का पोषण। तो पहला वाला जो हम बोले थे they prepare their own food, इसे ऑटोट्रॉपिक कहते हैं। ओके, और दूसरा जो हमने कहा था रेडीमेड भोजन जो जानवरों और पशुओं से प्राप्त होता है, वो है हमारा heterotrophic. They are second type of nutrition.
तो आप समझ ही गए होंगे जो ये जो है दूसरों पे आश्रित रहता है, इसीलिए इसे परपोषी भी कहते हैं। हेट्रोज का मतलब होता है दूसरे पर दूसरा मतलब कि दूसरे पर निर्भर होने वाला, इसीलिए इसका नाम भी हेट्रोट्रॉपिक्स है, परपोषी। अब नेक्स्ट, अब हम ऑटोट्रॉपिक के बारे में थोड़ा और डिफाइन करते हैं। Autotrophic nutrition. Autotrophic nutrition is found in green plants. हरे पौधे में ऑटोट्रॉपिक पोषण पाया जाता है। Green plants prepare their own food through a process called photosynthesis. कह रहा है कि हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण नामक एक क्रिया के माध्यम से अपना भोजन तैयार करते हैं। जितने भी हरे पौधे हैं पृथ्वी पे, वो सूर्य से के सूर्य से प्रकाश लेकर या सूर्य के उपस्थिति में अपना भोजन तैयार करते हैं। किसके माध्यम से? प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से। Next, the leaves of these plants contain a green pigment called chlorophyll. इन पौधों की पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है जिसे क्लोरोफिल कहता कहते हैं या कहा जाता है। तो इन पौधों में एक चीज़ विशेष होती है, वो है क्लोरोफिल। वो किस कलर का होता है? ग्रीन कलर का। अगर अगर पौधे की पत्तियाँ अगर ग्रीन ना हो तो क्या वो अपना भोजन तैयार कर सकता है? नहीं। तो ये चीज़ विशेष है कि उसमें एक गुण है जिसका नाम है क्लोरोफिल। तो क्लोरोफिल की वजह से पौधे की पत्तियाँ जो है अपना भोजन बना पाती है प्रकाश संश्लेषण की सहायता से। Without chlorophyll food can not be prepared by the plants. और बिना क्लोरोफिल के पौधे जो है सो अपना भोजन नहीं बना सकते हैं, तैयार नहीं कर सकते हैं। नीचे है green plants are called autotrophic organism या ऑटोट्रॉप्स। कह रहा है कि हरे पौधे को ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म या ऑटोट्रॉप्स भी कहा जाता है। अब है हमारा next topic heterotrophic nutrition. Heterotrophic nutrition के बारे में अब हम पढ़ेंगे। All animals show heterotrophic mode of nutrition and hence are called heterotrophs. सभी जानवर पोषण के हेटेरोट्रॉपिक मोड को दिखाते हैं और इसलिए हेटेरोट्रॉप कहलाते हैं।
Heterotrophs are organisms that cannot manufacture their own food and derive food from plants or animals or both. Heterotroph जैसे जीव जो अपने भोजन का निर्माण नहीं कर सकते हैं, वो पौधों या जानवरों या दोनों से भोजन प्राप्त कर लेते हैं। If you list all the food items that you eat during the day, you will know how much we depend on plants and animals. यदि आप उन सभी खाद्य पदार्थों की सूची बनाते हैं या सूची करते हैं जो आप दिन में खाते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि हम पौधों और जानवरों पर कितना निर्भर हैं। इन्होंने ये बात सही कही है कि हम जो है दिन भर में जितना भी भोजन खाते हैं वो किसी न किसी चीज़ से प्राप्त करते हैं, या तो वो पौधे से रहता है प्राप्त या जानवरों से प्राप्त होता है। जैसे कि जानवर से जैसे हम प्राप्त करते हैं दूध, अंडा, मांस जितने भी हैं, तो ये क्या है, ये एक पशु से हमने प्राप्त किया। और पहला जो पौधे थे, पौधे के अंग जैसे सब्जी या कोई भी अनाज हो, चावल हो, गेहूँ हो, ये क्या है, सभी जो है पौधे के अंग हैं। इसका मतलब क्या, ये हेटेरोट्रॉफ्स है। हम खुद से ये चीज़ नहीं बना सकते हैं, इसीलिए हम जो है दूसरे पे आश्रित हैं। Wheat, rice, pulses, vegetables, fruits are ये सब प्लांट्स हैं। And milk, curd, cheese, eggs, meat are we depend on animals. Do you know that even some plants are heterotrophs as they can eat insects? क्या आप जानते हैं कुछ पौधे हेटेरोट्रॉफ भी हैं क्योंकि वे कीड़े खा सकते हैं। हमने आज तक तो ये पढ़ा था कि हम लोग पौधों को पौधों को खाते हैं, छोटे-छोटे पौधों को, जैसे, जैसे कि साग सुने होंगे, साग खाते हैं, वो छोटे-छोटे पौधे होते हैं उनको खा सकते हैं, या तो और दूसरे पौधे के अंग को खाते हैं। लेकिन हमने कभी ये नहीं सुना था कि पौधे भी कीड़ों को खाते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं वो कौन से हैं जो कीड़ों को खाते हैं। Pitcher plant and Venus fly trap are plants which eat insects. तो ये दो पौधे हैं जो किसको खाते हैं, कीड़ों को खाते हैं। तो पहला है हमारा ये पिचर प्लांट, ये जो पौधे हैं सो क्या करते हैं, कीड़ों को खाते हैं, ठीक है। और दूसरा है हमारा वेनस फ्लाई ट्रैप, ठीक है। तो जो कीड़ों को खाते हैं पौधे, उन्हें इंसेक्टिवोरस प्लांट्स कहते हैं। इंसेक्टिवोरस, इंसेक्टिवोरस का मतलब होता है कीट भक्षी पौधे, ठीक है। अब next, insectivorous plants however also prepare their food as an autotroph. कीटभक्षी पौधे हालाँकि अपने भोजन को एक ऑटोट्रॉप के रूप में भी तैयार करते हैं। देखिए रहे इसमें तीन कैटेगरी हमने पढ़ा अभी भी मोड्स ऑफ nutrition में। पहला ऑटोट्रॉपिक, दूसरा हेट्रोट्रॉपिक और तीसरा इंसेक्टिवोरस। पहला वाला ऑटोट्रॉपिक जो था उसने स्वयं अपना खाना बनाया, जैसे कि पौधे। दूसरे वाले में जो हेट्रोट्रॉपिक थे उसने दूसरों पे डिपेंडेंट रहने की कोशिश किया, मतलब दूसरे पे निर्भर रहने का, जैसे कि पौधे के अंग और पशुओं के उत्पाद से अपना भोजन प्राप्त किया। और तीसरा है इंसेक्टिवोरस, जिन्होंने कीड़ों को खा के अपना भोजन प्राप्त किया। तो ये है हमारे मोड्स ऑफ nutrition. अब आगे, अब आगे चलते हैं। Do you know that even some plants are heterotrophs as they can insects. ये सब तो हमने पढ़ा ही है कि pitcher plant and Venus fly trap, ये सब क्या कहते हैं, खाते हैं, जिन्हें इंसेक्टिवोरस प्लांट्स कहते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं कि इसी के खाने के आधार पे, इसी पे, इसी के खाने के आधार पे इसे तीन भागों में बांटा गया। किसको? तो बात कर रहे हैं किसको खाने के आधार पे, तो जानवरों को। जानवरों को उसके खाने के आदतों के आधार पर इनको तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया, based on their eating habits. Only eating habits पे ही एनिमल्स को डिवाइडेड किया गया है कितने, तीन भागों में। देख लीजिए ईटिंग हैबिट्स के आधार पर। पहला है हार्बीवोरस, दूसरा है कार्निवोरस। ओके, तो हार्बीवोरस में देखिए क्या है, हार्बीवोरस में है प्लांट ईटर्स, पौधों को खाने वाले जीवों को रखा गया है, काउ, बफेलो, डियर, सीप, ठीक है। दूसरा है कार्निवोरस।
मीट ईटर्स जैसे टाइगर, लायन एंड वॉल्फ, इन सभी को रखा गया। हार्बीवोरस का तो मतलब याद ही होगा आप लोगों को। हार्बीवोरस को हम शाकाहारी कहते हैं, कार्निवोरस को मांसाहारी कहते हैं। तो अब हमारा बच गया तीसरा। तीसरा कौन सा है? ओमनीवोरस, जिनको हम सर्वाहारी के नाम से जानते हैं। Eat both plants and animals like humans and crow and cockroach. जो इसमें जो है सो कौन कौन से आते हैं? इसमें ह्यूमन आते हैं, क्राउ आते हैं, कॉकरोच आते हैं, जो इन सभी को खाते हैं। ठीक है। अब देखिए इसमें एक <clears throat> शाखा बनी हुई है न्यूट्रिशन की, जो कैसे कैसे किसी को डिवाइड किया गया है। जैसे न्यूट्रिशन को दो भाग में डिवाइड किया गया था पहले, ऑटोट्रॉपिक, हेट्रोट्रॉपिक। ऑटोट्रॉपिक में कहा गया जो अपना भोजन स्वयं तैयार करे। दूसरा हेट्रोट्रॉपिक में जो अपना भोजन खुद तैयार नहीं कर सके और किसी और से अपना भोजन प्राप्त करे, जैसे पौधे या एनिमल से। उसके बाद हेट्रोट्रॉपिक को तीन भागों में बांटा गया है। पहला herbivorous, carnivorous, omnivorous. Okay, herbivorous में प्लांट ईटर्स आ गए, कार्निवोरस में मीट ईटर्स आ गए, ओमनीवोरस में पौधे और जानवरों को दोनों को खाने वाले आ गए। ठीक है, अब है हमारा do you know में कुछ दिया गया है जिसको हम एक बार पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो क्या है वो? Chlorophyll gives plants their green color because it reflects green light and absorbs blue light. तो ये कह रहा है कि जो क्लोरोफिल जो है सो पौधों को क्या देता है? ग्रीन कलर देता है, हरा कलर देता है। क्यों? क्योंकि ये क्या करते हैं, रेड और ब्लू लाइट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है, और उसे क्या कर देते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं ग्रीन लाइट में। ओके, चलिए अब हमारा लेसन समाप्त हो रहा है।